आज हम study करेंगे कि किन-किन जगों पर हमारे पर standard deviation या mean deviation हेल्प उट करता है अगर हम एक example लेते हैं एक XYZ कंपनी है जहां पर कोई employee निया employee join करता है उसको ठीक है और उसकी start-up salary जो है let's suppose 50,000 रुपीज है अब अगर on average देखें जी कि जो बाकी लोगों की salary है उसका जो standard deviation आता है हमारे पास ठीक है standard deviation जो कि data तमाम salary के अंदर on average spread बताएगा कितना पहला हो है mean value से ठीक है अगर वो standard deviation let's suppose 20,000 का आजए 20,000 का आजए तो इसका मतलब है यह rupees 50,000 की जो importance हमारे लिए इतनी जदा नहीं रहेगी चुकि हम यह नहीं कह सकते कि उसको start up package बहुत अच्छा मिला है ठीक है चुकि अगर individually हम कह सकते कि 50,000 बहुत अच्छा start है लेकिन comparative to the me standard deviation जो कि 20,000 है यह rupees 50,000 के बारे में हम कोई अच्छे ख्यालात का इजहार नहीं करते जबकि एक दूसरी company है जहां पर हमने देखा जी के एक शक्स को start up salary just 30,000 रुपीज मिल रही है start up salary just 30,000 रुपीज मिल रही है और वहां पर जो लोगों की salaries का जो sanity deviation है ठीक है वो just rupees 2,000 है rupees 2,000 है तो इस case में हम क्या सकते हैं कि इस company के रहाज से इस शक्स को start up salary जो person B है ठीक है फर्स करें यह person A है और यह person B है इस शक्स को start up package बहुत अच्छा मिल रहा है जो कि वो लोग जो बहुत अर्शे से वहां पर काम करें उनको भी salary जो है इसके लग बग मिल रही है और इस problems इनको हल करने में मदद देती है इसी तरह से अगर हम किसी stock market की बात करें stock market की जिसके अंदर companies के shares ठीक है की sale या purchase होती stock markets के अंदर for example एक company है ABC ठीक है जिसके share की price रुपीज 10 है इसके share की price है अब share basically क्या है थोड़ा सा अगर मैं आपको और वी दे दूँ वो लोग जो business से तालुक नहीं रखते या finance से नहीं रखते तालुक उनके लिए share basically company की ownership है for example अगर एक शक्स है जिसके पास 1000 shares है और एक share की price 10 रुपीज है तो इसका मतलब है वो company का 10,000 रुपे का मालक है यानि 10,000 रुपे जो है उसके भी उस company की investment में शामल है ठीक है तो 10,000 of the total investment जतनी percent रे निकले की तो इतने percent जो है company का मालक वो शक्स हो जाएगा अब यह जो shares है अगर for example 10 dollar की price निकलती है जोड़ी 10 रुपीज तो उस 10 रुपे त इसका मतलब है कि अगर हम पिछले one month की जो market price रही है share की उसका standard deviation find out कर ले अगर standard deviation जो है वो कम आएगा इसका मतलब है इसकी price जो है वो standard रहती है ने इसकी price जो है वो ज़्यादा उसमें fluctuation नहीं है उसकी price कम ज़्यादा इतनी ज़्यादा या उतार छड़ाओ जो हम उर्द इतना चाह रहा हूं कि मैं इस share को further दूसरे लोगों को sale out करके उसे पैसे कमाऊ तो फिर मैं यह share नहीं खरीदूँगा चुकि मुझे ऐसी company का share चाहिए या मुझे उस company का share चाहिए जिसके अंदर fluctuation जिसका standard deviation बहुत ज़्यादा हो ताकि अगर उसकी price जब कम हो तो मैं उसक को खरीद सकूँ और जब उसकी price ज्यादा हो तो मार्केट में उसको sale करके उसके profit and कर सकूँ तो यहां पर भी देखें standard deviation ही हमें यह बताता है कि आप जो है वो उस share की cook up purchase करेंगे और कब यानि किस share को आपने किस company के share को आपको खरीदना चाहिए ठीक है इसी तरह से अगर ह स्टूडेंट के score की बात कर लेते हैं यानि दो स्टूडेंट को अगर हम compare करना चाहरे है एक स्टूडेंट है A, एक स्टूडेंट है B, स्टूडेंट A जो है किसी भी subject के अंदर, for example, start के अंदर ही जुसका score है वो 50 score है ठीक है जो कि average score है यानि यह स्टूडेंट A का score है तो हम यहां पे देखें mean यानि अब बलके हम second का भी लिख ले देंगा second बच्चा 60 score करता है ठीक है जब कि mean score है ठीक है वो है 50 और standard deviation जो है वो है 20 तो अब अब आप देखें अब आप देखें इन दोनों में से हम कैसे identify करेंगे किस बच्चे की performance जएदा अची है अब apparently अग score 60 कर रहा है तो obviously जिसका score 60 है वो बहतर लाग रहे है लेकिन अगर हम standard deviation को base बनाए यानि अगर हम यह देखना चाहें जी कि mean से इसका difference कितना है means इसका यहां पर difference जो आ रहा है 5 आ रहा है ठीक है यानि means इसका difference क्या रहा है 5 और 5 को अगर आप 10 के साथ डिवाइड करें तो य यहां पर यू समझाती है कि यह answer आजाएगा 5 divided by 10 is 0.5 इसका मतलब है यह अपने mean score का 0.5 standard deviation away है points 5 standard deviation away है जबकि यहां पर देखें तो 60 का 50 से जो difference है वो 10 का है 50 का जो 60's difference है वो 10 का है 10 को अगर आप 20 से डिवाइड करते है 20 1 time 10 1 time 10 10 2 times 20 ठीक है यह भी 1 by 2 आदा जो के answer आएगा 0.5 तो अगर आप 0.5 यानि यह भी अपने mean score से 0.5 standard deviation away है यह भी अपने mean score से 0.5 standard deviation away है तो यहां पे यह standard deviation हमें यह बता रहा है कि दोनों की performance जो है वो एक जैसी है दोनों की performance जो है वो class में एक जैसी है तो यहां पे भी हमें standard deviation ही help कर रहा है अब थोड़ा सा अगर हम यह देख लें कि standard deviation और या और mean deviation और mean deviation दोनों में से क्या चीज़ यूज़ करनी चाहिए ठीक है अब standard deviation का benefit है standard deviation किस तरह से finite किया जाता है हम जो जो भी तमाम data set की जो values हैं वो mean value से subtract करते हैं तीक है mean value से subtract करते हैं और उसका square करते हैं तीक है square इसलिए करते हैं ताकि जो negative का impact हो हतम हो जाए summation करते हैं and divided by n करेंगे तीक है यह हमारे पास आएगा variance और इसका अगर हम square root कर लें तो हमारे पस तेन deviation बन जाएगा जबकि जो mean deviation है mean deviation में x minus जो mean score है तीक है उसका हम absolute लेंगे उसका हम absolute लेंगे और तमाम values को summation करके divided by n करेंगे यह हमारे पास क्या आजाएगा mean deviation लेकिन अगर अगर आप यहां पे देखें तो यहां पे जो mean जो absolute लिया जा रहा है वो negative के impact को negate करने के लिए किया जा रहा है इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पे हम सिर्फ magnitude of the number के साथ deal करें है यूनिट के साथ deal नहीं करें यूनिट के साथ deal नहीं करें लेकिन यहां पे हम actual number का जब square करते हैं और जब उसका square root लेते हैं तो इसका मतलब है जो हमारे पास standard deviation आएगा वो actual अपने unit में रहेगा तो इस च यहां पर अगर आप देखें तो ज्यादा तर चीज़ों के अंदर spread final करने के जो standard deviation की value है वो हमारे mean deviation की value नहीं है mean deviation चुके unit के बगार हमें absolute quantity में एक number देता है जब जिसको किसी दूसरे data set के साथ compare करना पड़े तो problem होती है for example अगर एक चीज़ किलो मीटर में हो और एक पास रहेगा वो unit में होगा तो इसलिए standard deviation को interpret करना ज्यादा आसार हो गया इसके इलावा standard deviation हमें graphically अगर हम data set की sampling distribution करें जो कि मैं आपको अभी screen पे show करूँगा तो स्क्रीन पे आप यह देख सकते हैं कि हमने एक given population की जब sampling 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 distribution की तो वहाँ पे हमारे पास अगर हम n को large रखते हैं ठीक है तो वो हमारे पास जो frequency distribution curve बनेगी वो normal distributed होगी normal distribution curve होगी जिसका मतलब क्या है कि अगर आप उसको mean value के right side और left side पर देखेंगे तो mean के right side पर भी 50% data होगा mean के left side पर भी 50% data होगा for example अगर ये मेरे पास mean है तो mean के अगर आप right side पर भी देखें 50% data है उसके left side पर देखें 50% data है तीक है अब standard deviation हमें क्या बताती है कि on average यानि generally क्या होता है कि अगर हमारे पास data set की जो frequency distribution अगर वो normal curve बना रही है तो फिर क्या होगा कि mean से one standard deviation के distance के उपर right यानि mean से one standard deviation above और mean से one standard deviation below जो data set होगा वो 68.26% data जो होगा इस region के अंदर होगा जो के आप area under the curve के थूरू भी fine out कर सकते है area under the curve के थूरू भी fine out किया जा सकता है और अगर आप mean के two standard deviation जाते हैं right side पर यानि अबव और mean के two standard deviation below जाएं तो फिर total data set आपके पास 95.44% data जो है within minus two standard deviation और plus two standard deviation होता है अब देखें standard deviation ही दरसल हमारी help out कर रहा है कि हम जो है वो किसी भी interval के अंदर बता सकें कितने percent data जो है वो is interval के अंदर मुझूद है तो standard deviation हमारी practical problems जो उसमें काफी हद तक help out करता है